नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोशन है और आज हम लोग एक ऐसा soup बनाने वाले हैं। है तो ये veg soup, लेकिन आपको पूरा Chicken soup का फ्लेवर देगा, टेस्ट देगा, ये मेरी गारंटी है, वरना आप मुझे अनसब्सक्राइब कर देना। वीडियो पूरा देखिए। तो चलिए बनाते हैं। लगभग 20 पीसेस मैंने सोया चंक्स ले लिए हैं। इसमें मैंने गर्म पानी डाल के 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है और ऐसे देखिए छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। एक पैन या कढ़ाई ली है, उसमें मैंने बस एक चम्मच ऑयल डाला है, ज़्यादा ऑयल डालना ही नहीं है। दो बड़े चम्मच चॉप लहसुन डालेंगे, एक बड़ा चम्मच चॉप अदरक डालना है आपको। इसे आपको एक मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे भूनना है। फिर ये सोया चंक्स इसमें डाल देंगे। अब आपको हाई फ्लेम पे इसे दो मिनट तक पकाना है। दो मिनट के बाद अब हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। ये लगभग तीन चम्मच चॉप बीन्स हैं, उतना ही आपको चॉप गाजर लेना है, उतना ही चॉप आपको गोभी लेनी है, चॉप शिमला मिर्च लेनी है, चॉप स्प्रिंग ऑनियन लेना है। इसकी जगह आप नॉर्मल प्याज भी डाल सकते हैं। चॉप पत्ता गोभी लेंगे इसमें। सब्जियां कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ये मटर है, ये टोटली ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, इससे टेस्ट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाई फ्लेम पे अब दो मिनट तक सब्जियों को भूनेंगे। फिर इसमें हम लगभग मैंने डेढ़ लीटर पानी डाला है, आप कम ज़्यादा पानी यूज़ कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, चिली फ्लेक्स कुटी हुई लाल मिर्च जो रहती है वो डाल देंगे एक चम्मच, कुटी हुई काली मिर्च एक चम्मच डाल देंगे। अब इसमें हम एक चम्मच विनेगर डालेंगे, इसकी जगह आप एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तीन से चार चम्मच हम ग्रीन चिली सॉस डालेंगे, इसे थोड़ा हम मिला लेंगे। अब इसे एक उबाल आने तक पकाएंगे। अब इसे गाढ़ा करने के लिए मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, अब इसमें पानी ऐड करना है और अब हम इसे soup में ऐड करेंगे जिससे गाढ़ा हो जाएगा। अगर आपको soup को हेल्दी बनाना है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं, टेस्ट पे इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ इससे जो थिकनेस है वो आएगी। तो अब हम धीरे-धीरे करके इसमें डालेंगे। अब आपको दो मिनट तक इसे पकाना है कॉर्नफ्लावर डालने के बाद। ऊपर से थोड़े स्प्रिंग ऑनियन के पत्ते, अब इसे हम थोड़ा मिला लेंगे और ये ऑलमोस्ट हमारा soup तैयार हो चुका है। यकीन मानिए बहुत ही गजब की ये जो soup है वो बनता है। आप नॉनवेज soup और Chicken soup खाना भूल जाएंगे। तो चलिए मैं इसे आपको टेस्ट करके भी बताता हूँ कि ये कैसी बनी है।
veg soup है, कुछ नया है तो मैं आप लोगों को टेस्ट करके बताता हूँ कि बना कैसा है, आप लोगों को पता कैसे चलेगा। तो अच्छा बना है और सिंपल इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, तो आप लोग अपने घरों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और channel को subscribe कीजिएगा और Bell icon ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thank you for watching my recipes. Thank you so much.